बेटी हंजी लेकिन क्या हुआ मैडम आपने मिठाई गेर क्यों दी मैडम रुको हाँ क्या हुआ ये लो मिठाई खाऊ मिठाई लेकिन किसलिए है आप पहले खाऊ तो सही फिर बताऊँगा कि ये किसलिए है अज़ ठीक है ये लो खाली अब बताऊ किस खुशी में बाट रहे हो खुशी की बात ये है कि मेरे घर ना बेटी हुई है बेटी हंजी लेकिन क्या हुआ मैडम आपने मिठाई गेर क्यों दी होना तो क्या ही है मैं तो तुम्हारी पागलो वाली हरकत देखकर हैरान हूँ ऐसा क्या कह दिया मैंने लड़की होने पर तुम मिठाई बाट रहो तो मैं क्या ही कहूँ अरे मैडम इसमें गलत क्या है मेरे गर बेटी हुई है लक्षमी आई है तो मिठाई तो बाटूंग आई न क्योंकि लड़का हो या फिर लड़की खुशी ना दोनों की मनाई जाती है मैं तो भूली गई थी तुम्हें एक छोटा काम करने वाले एक छोटे सा ड्राइवर हो तुम कहां सोचोगे कि कुशी लड़का होने पर मनाई जाती है लड़की होने पर छोटा काम तो आप मेरा बोल रहे हो लेकिन छोटी सोच आपकी है ये मेरे को आज दिख गया शायद तुम भूल रहे हो कि तुम मेरे ड्राइवर हो तुमारे ना इस बत्तमीजी के कारण ना मैं तुम्हें नोकरी से निकाल सकती हूँ देखो मैडम आपकी नहीं इतनी उकात नहीं है कि आप मेरे को नोकरी से निकालो मैं आज से ही आपकी ये ड्राइवर वाली नोकरी छोड रहा हूँ और हाँ आज से क्या अभी से आरे मैं इंस्टेंट ड्राइवर कैसे लेकर आउंगी मुझे दो तीन दिन का टाइम दो मैं ड्राइवर ढूंड के ले आउंगी मैं ऐसी लेडी का ड्राइवर बनकर नहीं रह सकता जिसकी सोच यह है कि खुशी ना सिरब लड़का उने पे मनाई जाती है लड़की उने पे नहीं और सबसे बड़ी दुख की बात तो यह है आप खुद हो रहा तो और फिर भी यह बात बोल रहे हो मैंने तो बस वो ही बोला जो आजकल का समाज बोलता है समाज असकाएगा तो तुम कहां कहां से काम छोड़ दोगे आप खुद ऐसे हो ना इसलिए आप समाज की सोच को भी गलत बता रहे हो लेकिन आज के समाज की सोच वैसी नहीं है आज खुशी चाहे लड़का हो या फिर लड़की दोनों में मनाई जाती है तुम नहीं समझोगे आज भी ना लड़के काई ना काई लड़कियों से आगे है होंगे लेकिन लड़किया भी ना कम नहीं है आज के टाइम में ऐसी कोई फिल्ड नहीं है जहां पे लड़किया अपने समाज अपने गर अपने देश का नाम रोशन ना कर रहे हूं और सिर आपको आपकी नोक्रिम वारत मेरे को मेरी बेटिम वारत आपकी नोक्रिम वारत